तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बोनस मार्क्स, इंडियन आर्मी के एग्जाम के दौरान मिलने वाले बोनस मार्क्स और मैक्सिमम कितने बोनस मार्क्स मिल सकते हैं अगर आपके पास एक से ज़्यादा बोनस के सर्टिफिकेट हैं, चाहे आपके पास ITI हो, DIPLOMA हो, आरडी परेड हो, NCC के सर्टिफिकेट्स हो, या फिर दोस्तों अलग अलग लेवल के स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, या फिर आप हो यूएचयू कोटा वाले son of serviceman, ex serviceman, तो मैक्सिमम बोनस मार्क्स आपको कितने मिल सकते हैं वो भी इस वीडियो में बताऊँगा। साथ ही साथ स्पोर्ट्स की लिस्ट दिखाऊंगा और किस लेवल का स्पोर्ट्स खेला होगा तो आपको कितने नंबर मिलेंगे, NCC के एबीसी के क्या फ़ायदे होने वाले हैं GD tradesman, clerk, nursing assistant को, साथ ही साथ आरडी परेड वालों को क्या फायदा होगा, ITI के बोनस मार्क्स, एक साल का ITI, दो साल का ITI या फिर तीन साल का DIPLOMA, उसके भी मैं आपको बोनस मार्क्स बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो सब्सक्राइब कर लेना हमारे यूट्यूब चैनल को, कमेंट करना, आपको बता दिया जाएगा। और इसी की दोस्तों टेलीग्राम की लिंक होगी, उसको भी आप ज्वाइन कर सकता है। वीडियो के लास्ट में आपको मैं बता दूंगा दोस्तों कि आप नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल वाले बच्चे कहाँ से अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों बोनस मार्क्स की अगर सबसे पहले बात करते हैं तो वो मिलता है son of serviceman, ex serviceman वाले बच्चों को। तो मैक्सिमम आपको 20 मार्क्स मिले मिलते हैं दोस्तों जिनके पास यूएचक्यू कोटा वाला सर्टिफिकेट होता है। इसके अलावा दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन का नंबर आता है। स्पोर्ट्स पर्सन में जो बंदे इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे कोई अगर गेम खेला है तो आपको 20 मार्क्स मिलेंगे। अब मैं दोस्तों साथ ही साथ आपको बता देता हूं कि कौन कौन से गेम हैं जो खेले हुए होने चाहिए। इनके अलावा कोई गेम इंडियन आर्मी में नहीं चलता है, जिसमें क्रिकेट का नाम तो दूर दूर तक भी नहीं है। दोस्तों ये है list of games and sports for enrolment. ठीक है, तो यहाँ पे thirty three games and sports है जिनके अंदर है athletic, archery, badminton, basketball, boxing, cricket, cycling, equestrian, football, fencing, gymnastic और यहाँ पे दोस्तों बॉडी बिल्डिंग वाले बच्चे हैं। गोल्फ खेले हुए बच्चों को तो बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी की जाती है और गोल्फ बहुत कम लोगों को आता है। हॉकी, हैंडबॉल, जूडो, कबड्डी और यहाँ पे दोस्तों kayaking, canoeing, karate, lawn tennis, rowing, rugby, swimming, diving, water polo, squash, shooting, sailing, taekwondo और यहाँ पे triathlon, volleyball, weight lifting, wrestling, winter games जैसे कि हॉकी और बैथलॉन, स्कीइंग, आइस स्केटिंग और वुशु। ये 33 गेम्स हैं दोस्तों जो कि आपके पास होने चाहिए और इनका जो लेवल है खेलने का वो मैं बता देता हूँ। इंटरनेशनल लेवल वालों को 20 मार्क्स, स्टेट लेवल पे अगर खेले हैं दोस्तों तो आपको 15 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आपने दोस्तों रिप्रेजेंट किया है अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी को तो दोस्तों 10 मार्क्स आपको दिए जाएंगे, मगर आपको सिक्स्थ पोजीशन तक कोई भी एक पोजीशन हासिल करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपने रिप्रेजेंट किया है नेशनल लेवल पर खेलो इंडिया गेम्स के दौरान और कोई भी मेडल जीता है और आपने सिक्स्थ पोजीशन तक हासिल की है तो फ्रेंड्स आप 10 नंबर के हकदार हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपने अपनी डिस्ट्रिक्ट को स्टेट लेवल पे खेला है, कोई भी मेडल जीता है और दोस्तों यहाँ पे आपने चौथी पोजीशन तक हासिल की है तो आपको 5 मार्क्स फ्री में मिल जाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपके पास अगर सर्टिफिकेट है, रिप्रेजेंट किया हुआ है जिसमें आपने अपनी स्कूल टीम को खेला है जो कि दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें सिक्स्थ पोजीशन तक हासिल की है तो आपको पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आता है NCC वाले बच्चों का नंबर। तो NCC के जो सर्टिफिकेट्स हैं यहाँ पे वो है ए बी सी सर्टिफिकेट। अब ए सर्टिफिकेट आपके पास है तो आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट है तो दस मार्क्स, सी सर्टिफिकेट वाले बच्चे जो क्लर्क और एसकेटी है और यहाँ पे नर्सिंग असिस्टेंट है उनको पंद्रह पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे। जीडी और ट्रेडमैन के लिए दोस्तों कोई एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है सी सर्टिफिकेट वाले बच्चों को, ठीक है। सी सर्टिफिकेट की बहुत वैल्यू है इंडियन आर्मी के अंदर, क्योंकि आधे सोल्जर तो आप बन ही चुके होते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आरडी परेड वाले बच्चे जो है NCC सी के साथ आरडी परेड खेला है तो दोस्तों वहां पे आपको एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, चाहे वो कोई भी ट्रेड हो। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों मैक्सिमम bonus marks आपको कितने मिल सकते हैं। तो मैक्सिमम bonus marks के लिए दोस्तों मैं एक दूसरी लिस्ट दिखाता हूं आपको, जिसमें क्लियरली मेंशन है कि यहाँ पे मैक्सिमम bonus marks दोस्तों जो टेक्निकल वाले बच्चे हैं उनको छोड़ के मैक्सिमम bonus marks बीस ही मिल सकते हैं, जिनमें कौन कौन है दोस्तों, जीडी, क्लर्क, ट्रेडमैन है और इन सभी को बीस मार्क्स मैक्सिमम मिलेंगे, चाहे आपके पास फिर दुनिया भर के बोनस सर्टिफिकेट होने चाहिए। इसके अलावा जो टेक्निकल वाले बच्चे हैं दोस्तों, जो technical PCM physics chemistry math technical वाले बच्चे हैं उनको मैक्सिमम 50 bonus marks मिल सकते हैं। और 50 क्यों मिल सकते हैं? क्योंकि दोस्तों उनके पास तीन साल का DIPLOMA होता है तो 50 bonus marks उसके लिए दिए गए हैं, तो इसीलिए उनको 50 bonus marks मैक्सिमम रखे गए हैं, ठीक है। तो एक साल का जो ITI करोगे तो 30 मार्क्स, दो साल का ITI है तो 40 मार्क्स, और आपके पास तीन साल का ITI या DIPLOMA है तो मैक्सिमम 50 मार्क्स आपको टेक्निकल वाले बच्चों को दिया जाएगा। ये इस बार बहुत ही अच्छा इन्होंने ऑप्शन रखा हुआ है टेक्निकल वाले बच्चों के लिए। नर्सिंग असिस्टेंट परमानेंट होने वाला है फ्रेंड्स, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों आपको एक लास्ट में एक चीज़ क्लियर कर देता हूं, जो है नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल वाले बच्चे, उनका सिलेबस ही यहाँ पे इस तरह से रहा है। पूरे सिलेबस के हिसाब से 50 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे और इसकी तैयारी कहाँ से करनी है मैं बता देता हूँ दोस्तों। सजेस्टेड यूट्यूब चैनल है जो कि यहाँ पे दोस्तों Sonu Army Classes के नाम से है। यहाँ पे सिर्फ टेक्निकल और नर्सिंग असिस्टेंट वाले बच्चों के लिए तैयारी करवाई जा रही है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, पहली कमेंट में भी है, जाके इस चैनल पर जाइए और daily question paper original solve कीजिए, आपका सिलेक्शन हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल में सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट में जाके जय हिंद बोल देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।